Diwali हो या फिर Diwali के बाद हो, मिलने वालों और मेहमानों का आना जाना तो लगा रहता है। तो ऐसे में आपके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ chivda namkeen की रेसिपी, जो बिल्कुल मार्केट स्टाइल बन के तैयार होगी और जिसे आप महीनों तक बना के स्टोर कर सकते हैं। Hi everyone, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज बनाएंगे chivda namkeen जो मार्केट से भी कहीं ज़्यादा अच्छी बन के तैयार होगी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया हुआ है करीब ढाई कप मोटा वाला पोहा, यानी जिससे हम नाश्ता बनाते हैं, बस वही पोहा मैंने यहाँ पे लिया हुआ है। आपको पतला पोहा नहीं लेना है, यहाँ पे थोड़ा सा मोटा वाला ही लेना है। और सबसे पहले तैयार करेंगे chivda namkeen का masala. तो यहाँ पे डेढ़ टेबल स्पून मैंने लिया हुआ है सौंफ, डेढ़ टेबल स्पून लिया है साबुत धनिया, एक टेबल स्पून ले लेंगे साबुत जीरा, और यहाँ पे करीब एक से डेढ़ टेबल स्पून मैंने ले लिया है chaat masala, एक टीस्पून ले रही हूँ मैं हल्दी का पाउडर, एक टीस्पून ऐड कर रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। अब यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ एक टीस्पून black salt यानी कि काला नमक और आधा टीस्पून plain salt. इन सबको हमें ग्राइंड कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए इसका पाउडर मैंने बना लिया है। ये बहुत ही अच्छा फ्लेवर देगा हमारी chivda namkeen में। तो masala हमें सबसे पहले बना के तैयार कर लेना है। अब यहाँ पे मैंने गरम कर लिया है ऑयल और इसमें ही हम सारी चीज़ें फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ इस तरह का एक बड़ा स्ट्रेनर और सारी चीज़ें हम इसी में फ्राई करेंगे। अब सबसे पहले मैं यहाँ पे ले रही हूँ करीब एक cup peanut यानी मूंगफली और इसे हमें फ्राई कर लेना है। तो मुझे peanut बहुत ज़्यादा पसंद है इसलिए मैं एक कप ले रही हूँ। आप चाहें तो इसे आधा कप भी ले सकते हैं। और यहाँ पे क्योंकि ऑयल थोड़ा सा कम है तो इस तरह से मैं चलाते हुए इसे फ्राई कर लूँगी। जब इसमें चटकने की आवाज़ आने लगे तब तक हमें इसे फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए peanut फ्राई हो चुके हैं। तो इसका सारा ऑयल इस तरह से हम निकाल लेंगे और इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो स्ट्रेनर का यही बेनिफिट है कि जो भी एक्स्ट्रा ऑयल होता है वो निकल जाता है। अब यहाँ पे मैंने लिया हुआ है आधा कप almonds और इसी के साथ साथ आधा कप मैं ऐड कर दूंगी cashewnuts और इन दोनों को एक साथ ही हमें फ्राई कर लेना है। तो इन सारी चीज़ों की क्वांटिटी आप थोड़ी सी कम ज़्यादा कर सकते हैं, आपको जितना पसंद हो उसके अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं। जो चीज़ें थोड़ी ज़्यादा पसंद हो उसे थोड़ा सा ज़्यादा ऐड कर लें। तो यहाँ पे cashewnut और almonds भी फ्राई हो चुके हैं, इसे भी हम एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो याद रखिए स्ट्रेनर के थ्रू आप पूरा ऑयल, इसका जो भी एक्सेस ऑयल है निकाल लें। यहाँ पे थोड़े से किशमिश मैंने फ्राई कर लिए हैं करीब एक चौथाई कप के आसपास। ये बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट देती है, थोड़ा सा मीठा मीठा सा टेस्ट देती है हमारी chivda namkeen में। तो यहाँ पे सिर्फ एक चौथाई कप किशमिश मैंने फ्राई किया है। और अब मैंने लिया हुआ है करीब एक कप मखाना और इसे भी मैं फ्राई कर लूँगी। आप चाहें तो chivda namkeen को इस मखाने के बिना भी बना सकते हैं, पर मुझे chivda namkeen में मखाना पसंद है इसलिए मैं यहाँ पे मखाना ऐड कर रही हूँ।
अब मखाना भी फ्राई हो चुका है, इसे भी एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। एक चौथाई कप हम ऐड करेंगे पम्पकिन सीड और इसे भी फ्राई कर लेंगे। ये भी बिल्कुल ऑप्शनल है, डालेंगे तो अच्छा है, नहीं ऐड करेंगे तो कोई बात नहीं। और अब यहाँ पे मैं फ्राई करूँगी इस तरह से स्लाइसेस में कटे हुए ड्राई कोकोनट और इसे भी थोड़ी सी ब्राउन कोटिंग आने तक हमें फ्राई कर लेना है। ये बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट देती है chivda namkeen में, तो इसे तो आप ज़रूर ऐड करें। तो बस ये भी फ्राई हो चुके हैं। अब यहाँ पे curry leaves को थोड़ा सा क्रिस्प होने तक हमें फ्राई करना है। इसका कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। और अब हम फ्राई करेंगे चूड़ा। तो चूड़ा को यहाँ मैं तीन शिफ्ट में फ्राई कर रही हूँ क्योंकि ऑयल कम हो चुका है, तो इसलिए चूड़े को मैं तीन शिफ्ट में फ्राई करूँगी। तो यहाँ पे करीब एक मिनट तक इसे क्रिस्प होने तक फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पे चूड़ा फ्राई हो चुका है। एक्सेस ऑयल को हमें निकाल लेना है और बोल में ट्रांसफ़र कर लेना है। तो बस तीनों शिफ्ट के चूड़ा इसी तरह से हम फ्राई कर लेंगे। कढ़ाई बड़ी है और ऑयल ज़्यादा है तो एक साथ भी आप इसे फ्राई कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैंने इस तरह की एक परात ली है और जितनी भी चीज़ें हमने फ्राई करके रखी हैं वो इसमें ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो सबसे पहले चूड़ा, मखाना और यहाँ पे peanut, बाकी के ड्राई फ्रूट्स, इन सारी चीज़ों को इस परात में ट्रांसफ़र कर लेना है। परात थोड़ी बड़ी लें ताकि मिक्स करने में थोड़ी सी आसानी हो। और अब इसमें ऐड करेंगे जो हमने मसाला बना के तैयार रखा था। तो यहाँ पे मसाले को आपको तब ऐड करना है जब ये सारी चीज़ें गर्म हो, मतलब तीन से चार मिनट तक सारी चीज़ों को ठंडा करें, उसके बाद उन्हें परात में ट्रांसफ़र कर लें और फिर मसाला ऐड करें। तो मसाले भी अच्छे से इसमें पक जाते हैं, आपको अलग से रोस्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो मसालों के साथ इन सारी चीज़ों को हमें कर लेना है मिक्स। और यहाँ पे करीब एक टेबलस्पून मैं ऐड कर रही हूँ sugar powder, इससे थोड़ा सा मीठा सा टेस्ट आएगा। तो ये chivda namkeen थोड़ी सी खट्टी मीठी बहुत ही मज़ेदार बनती है। तो इस Diwali इस chivda namkeen को आप भी अपने घर में ज़रूर बनाएं। अगर साफ़ सफाई में आप भी मेरी तरह बिज़ी रह गए हैं और अभी तक आपने कुछ भी नमकीन या स्नैक्स नहीं बनाए हैं तो इस chivda namkeen को फटाफट से 10 मिनट में बनाओ, खुद भी खाओ और मेहमानों को भी खिलाओ। तो आपको आज की मेरी ये chivda namkeen की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। साथ ही साथ चैनल पे पहली बार आए हो तो उसे सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को भी ज़रूर क्लिक करें। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then happy Diwali.